अनुपमा ने बेटे को बताया बापू का सम्चा रुपाली गांगुली ने अपने ही पती को किया टारगेट रुपाली गांगुली हिट टीवी शो अनुपमा से अपनी आक्टिंग के बाद सबसे ज्यादा फेमस हो चुकी है आक्टर शुरुवात से ही शो का पार्ट रही और उन्हें अपने कैरेक्टर और अपनी आक्टिंग के लिए काफी ज़्यादा प्यार भी मिलता है राजन शाही के सीरियल अनुपमा को पिछले कुछ साल से बहुत बड़ी सकसेस हासिल हुई है इसे बचा से रुपाली गांगुली टीवी इंडिश्ट्री का एक बड़ा नाम बन चुकी है फैंस उनके बारे में अक्सर ज्यादा से ज्यादा जानना चाहते हैं अब तक रुपाली को अनुपमा सीरियल में आने के बाद से कई सारे अवार्ड भी मिले हैं हाल ही में उनको एक और बड़ा अवाइड मिला था जिसके बाद रुपाली गांगुली अपने पती को इसका क्रेडिक देती हुई नसर आई थी अब रुपाली गांगुली का एक और वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है जिसे खोद उन्होंने ही शेयर किया है आला कि इस वीडियो का कैप्शन सबसे ज्यादा ध्यान कीच रहा है जिसमें उन्होंने अपने बेटे को पती का चमचा बताया है वीडियो को शेयर करते हुए रुपाली गांगुली ने कैप्शन में लिखा वीडियो में आप देख सकते हैं कि अवार्ड लेने के बाद वो स्टेज पर थांक्स पीड दे रही है जैसे ही वो अपने पती अश्विन के वर्मा को इसके लिए धन्यवाद देती है वैसे उनका बेटा रुद्रांच पिता की और इशारा करके खुश होने लगता है रुपाली का कैरेक्टर अनुपमा टेलिविजन स्क्रीन के सबसे पसंदिदार कैरेक्टर्स में से एक है उनके द्वारा आक्टिंग की जा रहा इस मजबूत महीला का कैरेक्टर ओडियंस को काफी ज्यादा पसंद भी आता है मेकर्स ने अपने कंटेंट से ओडियन्स को सीज पर बांदे रखा है ये शो अपने मजबूत और भरोसे मंद कंटेंट के कारण लंबे टाइम से बार्ख टी आरपी चार्ट में नंबर बन पर भी बना हुआ है रुपाली के साथ तनुपमा में गौरफ खन्ना सुधांचु पांडे मदल सर्श शर्मा भी में लीड रोल्स प्ले करती हुई नजर आती है बला आपका रुपाली गांगुली के शेर कियेगा इस वीडियो पर क्या कुछ है कहना हमें कमेंच में जरूर बताए ऐसी यह अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें